वाही गुर्जी का खालसा वाही गुर्जी की फते प्यारे ओजापा जानागे के जड़ी कड़ा परशादी देग है वो कदों तो बनना शुरू होई ते केस गुरू सहीबा ने शुरू कीता परशाद जिड़ा प्रशाद है ये प्यारे ओ सावतों पहले गुर्दास पुर्स जो के अच्चल सहब अच्चल आवटों पहले जदो गुरुनान के सचे पाशाजी उथे सिद्धा नू मिले सिद्धा ने कहा गुर्दान के सचे पाशाजी नो के माराज साटेना लुकन मिची खेड़ो पहला आपा सारे लुक दे हां फिर आप जी लुकना प्यारे गुरुनान के सचे पाशाजी ने हां कारद दी सारे सिद्ध रिदियां सिद्धियां दे सहत सान सारे पुल रिदियां सिद्धियां सान सिद्धा ने की कीता किसे ने पंची दा रूपता रन कर लिया पंची दा रूपता रन करके आसमन वे चुड़ गया और कोई मची दा रूपता रन करके स्रोवर्च वड़ गया कोई डड़ू बन गया पाव के जीवां दे रूप तारण कर ले अपनी अरिदियां सिदियां द्वारा गुर्णान कसचे पाथ्षा जी ने प्यार्यों अपनी जड़ी पैर चर्ण वेच खडामा पाज्या हुन्या सन एक खडावाल गुरू पाथ्षा जी ने इशारा कीता सिर्फ इशारा कीता क्योंके गुरू बाबा जीता हुना रिदियां सिदियां दे पंडारे लई भर देने गुर्पर मेशरे को जान आप नारायन कलातार जग मह पर वरेओ नरंकार अकार जोत जग मंडल करेओ उना कोलता हुना रिदियां सिदियां रिदियां सिदियां दा पंडारा है उता आप सागर ने उना ने जड़ी अपने चर्णा वेच खडाम पाई हुई है उते बाले इशारा कीता प्यारेओ जड़े जड़े सिद्वी वकरे वकरे जीवां दे रूपता आरन करके लुके हुए सान कोई पंची दा रूपता आरन करके असमान चुड़िया हुए सी कोई किते बैठया हुए सी द्रख्त दे उते कोई मच्छी दा रूपता आरन करके कोई डड़ू दा रूपता रनकार के स्रोवर्च वड़े होए सान जदो गुरू बाबाजी ने अपनी खड़ावनू अशारा कीता ओजडी खड़ाव सी ओज़ी खड़ाव सी ओज सारे आदे सेरादे वेच जाजा वज़ी पाव के सारे सिद्धा नू गुरू बाबाजी दे सामने ओस खड़ावने ले आके परगट कर देता सारे से द बड़े शर्मिदे होए के गुरुनान का पाश्याता बड़े करामाती ने ये था बड़ा बड़ा करामाती बंदा है क्योंकि होता गुरु पाश्या जी नू आमीन सान समझ देने क्योंकि सिद्धा दिया था बड़िया लंबिया उम्रा ने बस रिदिया सिदिया वेच फसे होए ने ता करके हरान हो गए सारे ये गुरु नानक ये था बड़ा करामाती बंदा है फिर सारे ने कठे होके गुरु बाबाजी दे चरनच बेंती कीती महराज उन सानूता तुसी लब भी लेया है तुसी अपनी ता करामात वर्ता ही दिती है उन तो अड़ी टरन है तो अड़ी वारी है किर्पा करके तुसी लुक जाओ जित्धे भी लुकोगे अज ये आप जिन्नों लब लेयावांगे कोली खड़े कई शर्दालू गुर्सिक वी सन गुर्सिक खन बेंती कीती महराज आप जीते रिदियां सिदियां दे पंडारे हो खुद सागर हो एता अनजान ने सारे पर जे बाई चांस तुसी ना लब बे फिर आप जीन्नों केमे वाज मारके बलावांगे केमे आप जीन्नों परगट करांगे गुरु पात्षा जीने साथ संक्त जी पहली बारी हो थे कडा परशाद बना उन्दी उननों विदी दसी के एमे परशाद त्यार करके कोल सवार पईया राखके अकाल पुर्खदे चरना चरदास करें आप अपरगट हो जावांगे उन गुरु नानक सचे पाशाजी दी बारी है गुरु नानक सचे पाशाजी ने साथ संक्त जी अपने सरीर नों अपने पांच पौतिक सरीर नों पंजात अत्तां देवे चमला देता अकाश हवा अग मिटी पाणी पाव के पंजात अत्तां देवे चमला देता जड़े सेद सान बढ़ियां अरुदियां सिदियां चलाईयां उनाने बड़े टांगत्री के वर्ते पर प्यारे ओ गुरु पाद्शा किसे नू न लब्बे काफी समा बीद गया अद्दा जिन बीद गया थाक हार के बैठ गए फिर जड़ेक सरदालू गुर्शिक संद उन्हाने की किता बड़े प्रेम सहत शर्दा सहत जमेत अनुगुरु नानक सर्चे पाश्चा जी ने विदी दसी सी वो से विदी अनुसार कड़ा परशाद त्यार कीता परशाद बनाया कोल सवार पया रखेया और सत्गुर्जी दे चरना जरदास कीती प्यारे और जदों होई अरदास जदे सत्गुरु नानक सचे पाश्चा जी परगट हो गए जिनने में सेदसान ठके हारे जो के गुरु पाश्चा जीनों लबदे लबदे बड़े परेशान होए बढ़ियां रिदियां सिदियां वर्तियां पर लबेनी सी महराज सारे महराजे चरना जड़े और जड़े शरदा लूसान उनाने में सचे पाश्चा जी दर्शन करके अपने आपनों सपागे समझेया ओस समय अच्चलव टाले दी तर्थी थे गरदास पर अलाकेच तान गुरु नानक सचे पाश्चा जी ने पहली वार अपने सिखानूं कड़ा प्रशाद बनाओं दी विदी दसी अते पहली वार उत्थे ही कड़ा प्रशाद बनाया गया ओस्तों बाद विच फून तक गुरु करदे विचे रीत चली आ रही है जदों में कोई समाग महुंदा है सिवेरिशाम नितने महुंदे ने गुर्दवारा सहब बाना विच और जड़े इतियासक गुर्दवारा सहब ने उना विच ता चौवी केंटे ही वर्तदा रहन्दा है और जड़े आम पिंडाओं वाले गुर्दवारे ने उत्थे सवेरे शाम तकरीबन बन दी ही है देग शाम नहीं ता सवेरे ता पक़ई बन दी है पाव के ए रीता जड़ी कडा परशाद वाली ए अच्चल वटाले गर्दास पर लाकेच जदो सिद्धा नूं सद्धा ने बेंडतियां कीतीयां महराज दखाओ आपनियां करामाता तुसी साधे कोलता बहुत करामाता ने एमें कर देयां सी लुक्न मिटी खेट देयां पहला असी शेप देयां फिर तुसी शेपे हो अपा लबांगे किसे ने पंचीदा रूप तारण कर लिया कोई मच्छी डड़ू पाव के जीवां ने रूप तारण कर ले सारे सिद्ध लोग गए गुरू बाबाजी ने अपनी करामात वरताई और लब ले बाद वेच गुरू बाबाजी लोग गए जोके सिद्ध नू लबे नी सान थाक हार के हाफ के बैठ गए और गुरू बाबाजी जदों परगट होए फिर सारे सिद्ध मारा दे चरना चड़ेग पए के मरा सानू माफ करेो अपा अपजी नू आमिन सानी समझ दे रे वाही गुरू जी का खालसा वाही गुरू जी की फते